इस ट्रिंग को पनाने के लिए यहां पे मैंने दो लसन की कलियों को बारी चौप कर लिया है यहां हम इसमें डाल देंगे इसके साथ मैंने ली है कुछ लेमन की बिल्कुल पतली-पतली स्लाइसेज विद जैस्ट मतलब चिलके के साथ ही आपने लेमन को लेना है और पतली-पतली मैंने इसकी छोटी सी स्लाइस कर ली है विदाउट सीट यह भी हम इसमें डाल देंगे इसके साथ मैं यहां पर एड करूंगी हाफ टीस्पून के जितना हनी और इसके बाद मैं आड हाफ लेमन का जूस अब को इसे एक रात पहले अगर आपको कल से यह ड्र 인ट लेना स्टार्ट करना है तो आपको एक रात पहले इस मिक्चिर को प्रिपैर करके रात को आपको इस रग देना है तो आब नेक्स्त मार्णिंग आपको लेना है व अन ग्लास ओफ ल्यूक वाल पानी जादा गरम नहीं होना चाहिए आपको यह लूक्वर्म वाटर लेना है और यह जो इंग्रिडियन्स हमने रात को भीगो कर रखे थे यह बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और अब हम इसे इस ग्लास में ट्रांस्फर कर देंगे अब आप अच्छे से बिर्न करना चाहते है तो आपको गार्लिक के साथ ही इस ड्रेंग को कंजूम करना है और अगर आप इसे गार्लिक के साथ नहीं कर सकतेे तो आपको दो से तीन मिनिट के लिए इसे ढखकर रख देना है और देन उसके बाद आप इस ड्रिंग को ले सकते हैं आप इसको चान कर ले सकते हैं बट अगर मैं सजेस्ट करूंगी कि आप इसको विद गार्लिक ही लें तो ये बहुत जादा एफेक्टिव ड्रिंग है और एक किलर ड्रिंग है ये आपके फैट को मेल्ट करने के लिए आपके फैट को बन करने के लिए